नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करेंगे account opening form कैसे भरा जाता है। IBA ने अब सभी बैंक्स के लिए common account opening form का प्रावधान कर दिया है। सभी बैंक्स, किसी भी bank में आप अपना सेविंग अकाउंट ओपन करने जाते हैं तो आपको एक जैसा फॉर्म ही मिलेगा। उसमें दो पार्ट्स होंगे, एक होगा cif form जिसको हम कहते हैं कस्टमर Information Form या कस्टमर इंफॉर्मेशन शीट, और दूसरा होगा account opening form. तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि cif form कैसे भरा जाएगा। जैसा मैंने पहले ही बताया कि हर bank का cif form लगभग एक जैसा आपको मिलेगा, एक जैसी डिटेल्स होंगी, फॉर्मेट भी लगभग यही होगा जो आपको सामने आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। ये जो मैंने अभी लिया है इस वीडियो के लिए, ये पंजाब नेशनल bank का cif form है। ये चार पेजेस का है। तो ये ब्लैंक फॉर्म कुछ इस तरह का आपको दिखाई देता है। ये मैं इसको थोड़ा सा छोटा करके दिखाता हूं आपको, जिससे आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा। तो ये है वो चार पेजेस cif के जो हमें भरने होते हैं। तो अब हम आपको ले चलते हैं एक भरे हुए फॉर्म में कि इस फॉर्म की जो सारी डिटेल्स हैं वो आपको कैसे भरनी है, उसमें क्या खास बातें हैं जो आपने ध्यान रखनी है। तो शुरू करते हैं। तो ये है वो फॉर्म जो कि भरा हुआ फॉर्म है। जैसा मैंने बताया कि सभी बैंक्स में चूंकि एक जैसा फॉर्म है तो इसमें मैंने यहाँ पर bank का नाम और लोगों के लिए, bank के लोगों के लिए यहाँ पे जगह छोड़ी हुई है। इसके बाद इस फॉर्म में जो भी रेड इंक में भरा हुआ जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है वो सारी वो जानकारी है, वो सारी वो इंफॉर्मेशन है जो आपने खुद भरनी है। और अब इस फॉर्म को भरने की शुरुआत करने से पहले दो तीन चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। सबसे पहले तो आपके पास आपकी फोटोग्राफ्स होनी चाहिए, कम से कम दो फोटो आप अपने साथ रखें। उस, उसके बाद आपके पास आपका पैन कार्ड होना चाहिए। अगर आपने पैन कार्ड बनवा रखा है तो आप अपना पैन कार्ड निकाल कर रखें। आ, साथ में एक एड्रेस प्रूफ के लिए या पहचान पत्र के लिए, आईडी प्रूफ के लिए आपके पास passport, Aadhaar, driving licence, voter card या नरेगा कार्ड या कोई और पहचान पत्र आपके पास होना चाहिए। इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट है तो वो उससे हमारा काम चल जाता है। उसके साथ ही आपके पास एक ब्लैक पेन आपको कंपलसरीली चाहिए, क्योंकि इसमें जो साइन होते हैं इस फॉर्म में वो केवल ब्लैक पेन से ही करने हैं। ये खास बात है जिसका आपको ध्यान रखना है। और फॉर्म को जो फिल करना है वो आप ब्लैक या ब्लू दोनों में से किसी पेन से भर सकते हैं। यहाँ मैंने रेड पेन से इसलिए भरा है जिससे आपको साफ साफ दिखाई दे कि आपने कौन सी इंफॉर्मेशन है जो आपने खुद फिल करनी है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आ जाती है डेट। तो डेट जैसे मैंने डाली है अट्ठारह जुलाई दो हज़ार बीस। तो आप इस तरह से हर एक सेल का यूज करते हुए यहाँ पर आपने डेट भरनी है। इसके बाद आपने भरना है ब्रांच का नाम, यानी कि bank की जिस भी शाखा में, जिस भी ब्रांच में आप अकाउंट ओपन करने के लिए जा रहे हैं उस ब्रांच का नाम आप इस तरह से भरिए। पूरा फॉर्म आप कोशिश कीजिए कि ब्लॉक लेटर्स में यानी कि कैपिटल लेटर्स में ही भरिए।
इसके बाद यहाँ पर आ जाता है एप्लीकेशन टाइप या आवेदन का प्रकार। आप ये फॉर्म जो भर रहे हैं C I F का, वो आप नए अकाउंट के लिए भर रहे हैं, नया C I F creation के लिए भर रहे हैं, या आप अपने पुराने C I F को अपडेट करवाना चाहते हैं। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं नए अकाउंट की, तो मैंने न्यू पर टिक किया है, तो इसी तरह से आपने टिक कर देना है इसको। इसके बाद इसमें कुछ फील्ड्स हैं जो अगर आप नए नए C I F के लिए जा रहे हैं, नए अकाउंट के लिए जा रहे हैं, तो ये आपको नहीं भरने या आपने ब्लैंक छोड़ने हैं। जैसे ये कस्टमर I D है, ग्राहक I D, ये आपने ब्लैंक छोड़ना है। अकाउंट नंबर ये भी आपने नहीं भरना। C K Y C R number ये भी आपने नहीं भरना। ये सब bank खुद भरेगा जब आपका अकाउंट वो ओपन करेंगे। इसके बाद आप जो अकाउंट ओपन कर रहे हैं वो हम वो आप नॉर्मल सेविंग्स का अकाउंट ओपन कर रहे हैं, सामान्य बचत खाता ओपन कर रहे हैं, खोल रहे हैं, तो इसमें आप हमने सामान पर टिक किया हुआ है। स्कीम कोड अगर आपको पता है तो आप यहाँ पर स्कीम कोड और स्कीम का नाम लिख सकते हैं, या bank अधिकारियों से पूछकर आप उसके बारे में यहाँ पे जानकारी भर सकते हैं। इसके बाद हम आ जाते हैं व्यक्तिगत विवरण पर, यानी कि पर्सनल डिटेल्स पर। इसमें भी सबसे पहले है एग्जिस्टिंग कस्टमर I D. अब चूंकि आपका पहले से वहां पे C I F नहीं है, कस्टमर I D नहीं है, तो इसे आप ब्लैंक छोड़िए। इसके बाद है आपका नाम। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है मुद्रित I D proof के समान या सेम एज I D, यानी कि नाम भरते समय आपने ध्यान रखना है कि आपके I D proof के अंदर जैसा आपका नाम लिखा हुआ है, जैसी स्पेलिंग लिखी हुई है, वो ही और वैसे ही आपने यहाँ पर इसको भरना है। हम कई बार क्या गलती कर देते हैं कि मान लीजिए यहाँ पर मैंने नाम लिया है अशोक वर्मा। अब वर्मा की स्पेलिंग हो सकता है आपका जो I D proof है जो आप bank में दे रहे हैं, जैसे Aadhaar card, passport, driving licence या वोटर कार्ड, जो भी आप दे रहे हैं, उसमें आपकी वर्मा की स्पेलिंग है V E R M A और आप यहाँ पर भर देते हैं V A R M A. तो ऐसे क्या होगा, इससे इससे आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। तो नाम की स्पेलिंग आप वैसे ही भरें जैसा आपके I D proof के अंदर लिखा हुआ है। तो इसमें पहले आपने उपाधि या प्रीफिक्स लिखना है, तो यहाँ पे मैंने लिखा एम आर मिस्टर के लिए, और फिर मैंने फर्स्ट नेम यानी कि अशोक, फिर उसमें एक ब्लैंक सेल छोड़ा है, फिर लिखा है वर्मा। इसके बाद है ये मेडन नेम या विवाह से पहले उपनाम। अक्सर ये जो रोज हैं ये काम आती हैं महिलाओं के केस में कि जहां पर मैरिज के बाद, विवाह के उपरांत उनका नाम बदल जाता है, तो उनको विवाह के पहले या शादी के पहले जो उनका नाम था वो उन्हें यहाँ भरना होता है। तो मैंने यहाँ इसलिए यहाँ पे इसको ब्लैंक छोड़ा हुआ है। अब हमें भरनी है डेट ऑफ बर्थ। तो यहाँ पर भी वही चीज ध्यान रखिए कि जैसा आपके पहचान पत्र में यानी कि passport, voter card, driving licence में आपकी डेट ऑफ बर्थ भरी हुई है, वही डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे भर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर भरी है पांच जून उन्नीस सौ पिचासी। सेल्स का यूज ऐसे ही करना है, एक सेल के अंदर एक लेटर या एक नंबर ही आपने लिखना है। फिर आपने जेंडर पे टिक करना है, मेल, फीमेल या ट्रांसजेंडर, जो भी आपके केस में लागू हो उस पर आप टिक करिए। जैसे मैंने यहाँ मेल के ऊपर टिक किया हुआ है। फिर हमें मैरिटल स्टेटस या वैवाहिक स्थिति बतानी है, मैरिड, अनमैरिड या अदर्स, तो यहाँ पर मैंने मैरिड पे टिक किया है। इसके बाद है पिता का नाम। पिता का नाम में भी पहले उपाधि यानी कि एम आर फॉर मिस्टर और उसके बाद नाम कमल वर्मा जैसे कि मैंने लिखा है। इसके बाद आ जाता है माता का नाम। माता का नाम अब कंपलसरी हो चुका है, आपको इस फॉर्म में ध्यान रखना है। जो भी स्टार मार्क वाली जितने भी रोज हैं, जितने भी कॉलम्स हैं, वो सारे आपने फिल करने हैं, उन्हें खाली नहीं छोड़ना है।
तो अब हमने लिखा है यहाँ पे मदर का नाम एम आर एस उपाधि के लिए, और उसके बाद नाम लिख दिया है मंजू वर्मा। फिर है स्पाउस का नाम। अब अगर अब ये फॉर्म कोई मेल पर्सन भर रहा है तो अपनी वाइफ का नाम इसमें भरेगा अगर वो मैरिड है, और अगर कोई महिला इस फॉर्म को भर रही है तो वो अपने हस्बैंड का नाम यहाँ पे भरेंगे। यहाँ पर जैसे मैंने लिखा मिसेस अंजलि वर्मा। डिपेंडेंट्स या आश्रितों की संख्या, अब ये एक मैंडेटरी फील्ड यानी कंपलसरी फील्ड नहीं है, आप चाहें तो इसे भर सकते हैं, चाहे तो इसे आप खाली भी छोड़ सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ भरा है दो डिपेंडेंट्स यानी कि दो आश्रित हैं। इसके बाद हमें बताना है कि जो फॉर्म भरने वाला है या जिसका अकाउंट ओपन हो रहा है वो निरक्षर तो नहीं है। अगर वो निरक्षर है तो उसे हाँ पर टिक करना है, या जिससे भी फॉर्म भरवा रहा है वो हाँ पर टिक कर सकता है, और अगर वो साक्षर है तो उसे नहीं पर टिक करना है। अब इसमें ध्यान ये रखना है, अगर वो निरक्षर है तो अपना पहचान चिन्ह को यहाँ पर बताना होगा, तो पहचान चिन्ह यहाँ पर लिखवाना होगा। इसके आगे है name of guardian. Name of guardian तभी जरूरत पड़ेगी अगर ये अकाउंट जो ओपन हो रहा है या जो CIF आप बनवाना चाहते हैं वो आप किसी माइनर का बनवाना चाहते हैं, तो फिर उस केस में यहाँ पर गार्डियन का नाम आ जाएगा प्रीफिक्स के साथ में, अन्यथा आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। इसके बाद आ जाता है राष्ट्रीयता। यहाँ पे जैसे मैंने इंडियन के ऊपर टिक किया है, अगर कोई और राष्ट्रीयता है आपकी तो आप अन्य पर टिक करके यहाँ पर देश का नाम यानी कंट्री का नेम लिख सकते हैं। इसके बाद है रेजिडेंशियल स्टेटस। तो जैसे मैंने यहाँ लिखा है निवासी व्यक्ति या रेजिडेंट इंडिविजुअल, अगर एन आर आई है, फॉरेन नेशनल है या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है, अगर ऐसा आपके ऊपर लागू होता है तो आप उस पर टिक कर सकते हैं। फिर हमें भरना है ऑक्यूपेशन। अगेन ये कंपलसरी फील्ड है, तो इसमें आपने बताना है कि आप क्या काम करते हैं। जैसे यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, service, private sector, public sector, government sector, student, others, professional, self employed, retired या हाउसवाइफ। तो जैसे मैंने यहाँ सेल्फ एम्प्लॉयड के ऊपर टिक किया हुआ है। इसके बाद आ जाता है अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर चुनते हैं तो आपको यहाँ बताना होगा कि आप गवर्नमेंट सेक्टर में किस तरह की कंपनी में काम करते हैं, किस तरह के ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं। अब चूंकि मैंने यहाँ सेल्फ एम्प्लॉयड टिक किया था तो इसके आगे मुझे बताना है कि मैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में क्या करता हूँ, जैसे ट्रेडर हूँ, सर्विस प्रोवाइडर हूँ, एग्रीकल्चर है या जो भी मेरा काम है। तो मैं जैसे मैंने यहाँ ट्रेडर के ऊपर टिक किया हुआ है, इसी तरह से आप अपने केस में जो भी आपके ऊपर लागू हुआ आप उसे टिक कर दीजिए। अब हमें यहाँ बताना है एनुअल इनकम। ये भी एक मैंडेटरी फील्ड है, कंपलसरी फील्ड है जो आपने भरनी ही है। जो भी आपकी सालाना आय है, सालाना इनकम है, वो आप यहाँ भर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ भरा है चार लाख अस्सी हजार रुपए। फिर हमें बतानी है परिसंपत्ति का लगभग मूल्य या नेटवर्थ की अप्रॉक्सीमेट वैल्यू। नेटवर्थ क्या होता है कि आपकी जो टोटल अपनी नेटवर्थ है, यानी कि जो आपके पास एसेट्स हैं, जो भी आपके पास संपत्तियां हैं, उनकी लगभग वैल्यू आपके हिसाब से कितनी होती है वो आपने यहाँ बताना है। जैसे मैंने यहाँ पच्चीस लाख भरा है, ये मैंडेटरी फील्ड नहीं है, आप चाहें तो इसे डैश करके आगे छोड़ सकते हैं। इसके बाद हमें बताना है वार्षिक कारोबार या एनुअल टर्नओवर। अब जैसा कि मैंने बताया कि मैंने बिजनेस यहाँ पे चुना है, मैंने चुना है कि मैं व्यापारी हूँ, तो इसके बाद हमें अपना टर्नओवर बताना है कि साल में हम लगभग कितना टर्नओवर अपने बिजनेस में करते हैं। जैसे मैंने यहाँ भरा है पचहत्तर लाख रुपए। इसके बाद धर्म या रिलीजन पे टिक करना है, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख या अन्य। मैंने यहाँ हिंदू पर टिक किया हुआ है। अगर इन चारों में से कोई ऑप्शन नहीं है, अदर्स में आते हैं तो आप अदर्स पे टिक करके यहाँ पे अपने रिलीजन का नाम लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप पारसी में आते हैं, आपका धर्म पारसी है, तो आप अदर्स पे टिक करके यहाँ पर पारसी मेंशन कर सकते हैं, पारसी लिख सकते हैं। अब आ जाता है वर्ग या कैटेगरी, यानी कि आप किस वर्ग में आते हैं, सामान्य, O B C, S C, S T या माइनॉरिटी। जैसे मैंने आज सामान्य पर टिक किया है, आप जिस भी वर्ग के ऊपर आते हैं आप उस पर टिक कर सकते हैं। इसके बाद आ जाता है ग्राहक का प्रकार। अब इसमें भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे सीनियर सिटीजन यानी कि वरिष्ठ नागरिक, फिर स्टाफ, अगर स्टाफ है तो उसे अपनी भविष्य निधि संख्या या पी एफ का नंबर लिखना है, माइनर या नाबालिग, एन आर आई, पेंशन भोगी या पेंशनर, सामान्य या जनरल, निरक्षर या इलिटरेट, पूर्व स्टाफ या एक्स स्टाफ या पर्दानशी। इसमें से जो भी ग्राहक का प्रकार हो, जो भी अकाउंट ओपन कर रहा है उसका जो भी प्रकार है वो यहाँ पर टिक कर सकता है। जैसे मैंने यहाँ जनरल पर टिक किया हुआ है। इसके बाद हमें बताना है कि जिसका अकाउंट ओपन हो रहा है क्या वो दिव्यांग है। अगर वो दिव्यांग है तो उन्हें यस पर टिक करना है और यदि दिव्यांग नहीं है तो नो पर टिक करना है, जैसा मैंने किया हुआ है। अब अगर दिव्यांग हैं और आपने हाँ पर टिक किया है तो फिर यहाँ पर बताना है कि वो दिव्यांगता किस प्रकार की है, यानी कि दृष्टि दिव्यांग है या डिफरेंटली एबल्ड है, तो उस पर भी आपने टिक करना होगा। अब हमें बतानी है शैक्षिक योग्यता यानी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। इसमें भी ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे एस एस सी से नीचे या एस एस सी, फिर एच एस सी, स्नातक, फिर स्नातकोत्तर, पेशेवर या अन्य। इसमें से जो भी आप पर लागू होता हो आप उस पर टिक कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ ग्रेजुएट या स्नातक पर टिक किया हुआ है। इसके बाद आप आपने बताना है संगठन का नाम या ऑर्गेनाइजेशन का नाम, या और साथ में बताना है डेजिग्नेशन प्रोफेशन। ये तब लागू होगा अगर आप किसी कंपनी में या किसी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी इंस्टीट्यूशन में काम करते हैं, जॉब करते हैं, तो आप ऑर्गेनाइजेशन का नाम यहाँ पर दे सकते हैं और साथ में और डेजिग्नेशन भी आप बता सकते हैं। अब जैसे मैंने यहाँ ऊपर यहाँ बिजनेस सेलेक्ट किया हुआ था अपने काम में, तो इसलिए मैंने यहाँ पर बिजनेस के आगे लिख दिया है ट्रेडिंग, कि मैं ट्रेडिंग करता हूँ, मेरी अपनी शॉप है। इसके आगे अगला ऑप्शन है हमें पॉलिटिकली एक्सपोज होने का यहाँ पे ऑप्शन टिक करना है कि क्या आप पॉलिटिकली एक्सपोज्ड हैं या किसी पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन के व्यक्ति से संबंधित हैं। अगर ऐसा नहीं है तो आप कोई नहीं पे टिक कर सकते हैं, और अगर ऐसा है तो आपने जो भी उचित ऑप्शन हो उसके ऊपर टिक करना होगा। अब हमें यहाँ बताना है I S O three one double six देश निवास अधिकार क्षेत्र का कोड। जैसे अगर आप जो आपका रेजिडेंस है, जो कंट्री है जहां पे आपका रेजिडेंस है वो इंडिया है अगर, तो उसके लिए I N आपने सेलेक्ट I N लिखना है, और अदरवाइज जो भी कोड है वो कोड आपने यहाँ पे भरना होगा। इसके बाद हमें बतानी है नागरिकता, जैसे कि मैंने यहाँ लिखा है इंडियन। अगर आप किसी और देश के नागरिक हैं तो आप अपनी सिटीजनशिप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। अब हमें बताना है country of tax residence in India only and not in any other country और टेरिटरी आउटसाइड इंडिया, यानी कि जो टैक्स की लायबिलिटी आपके ऊपर लगती है, आप किस देश के टैक्सेशन के उसमें आते हैं, क्षेत्र में आते हैं। जैसे मैंने यहाँ इंडिया के लिए यस पर टिक किया है, अगर ऐसा नहीं है यानी कि आप इंडिया के अलावा किसी और कंट्री के टैक्सेशन टेरिटरी में आते हैं तो आपने यहाँ पर नहीं पर टिक करना होगा, और उस केस में एक F A T C A या फटका वाला फॉर्म होता है वो भी आपने अलग से भरना होता है। अब हमें बताना है पैन नंबर।
अगर आपके पास पैन नंबर है तो आपने पैन नंबर देना मैंडेटरी है, कंपलसरी है, और यहाँ पर अपना पैन नंबर भरना भी है, जैसे मैंने यहाँ भरा हुआ है। अगर आपके पास पैन नंबर नहीं है तो आप इसको डैश कर सकते हैं, लेकिन उस केस में आपने एक फॉर्म सिक्सटी होता है, वो फॉर्म सिक्सटी इस फॉर्म के साथ जमा करना होगा बैंक में। अब हम आ जाते हैं कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर। कॉन्टैक्ट डिटेल्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि आजकल डिजिटल बैंकिंग का जमाना है, तो ज्यादातर इंफॉर्मेशन जो बैंक आपको भेजेगा, जैसे अकाउंट का स्टेटमेंट भेजेगा या कोई भी जानकारी जो आपके ऊपर आएगी, आपके पास आएगी, वो आपके मोबाइल पर और आपकी ईमेल आईडी के ऊपर आएगी। तो इसलिए अपना मोबाइल नंबर जरूर यहाँ पर भरें और साथ ही अगर ईमेल आईडी आपका है तो ईमेल आईडी भी यहाँ पर भरें, जैसा कि मैंने भरा हुआ है। इसके बाद अगर आपका कोई ऑल्टरनेटिव यानी कि वैकल्पिक मोबाइल नंबर है, दूसरा मोबाइल नंबर है, तो आप वो यहाँ भर सकते हैं। मैंने यहाँ पर डैश किया हुआ है जैसे, लेकिन अगर आपके पास कोई दूसरा मोबाइल नंबर तो आप यहाँ भर सकते हैं। साथ ही आपके पास अगर कोई लैंडलाइन नंबर है ऑफिस का या घर का, तो वो भी आप यहाँ पर भर सकते हैं, अन्यथा आप इसको डैश कर सकते हैं। लेकिन कम से कम ये दो चीजें कोशिश कीजिएगा आप जरूर दीजिए, एक तो मोबाइल नंबर आपका और एक आपका ईमेल आईडी, जिससे बैंक लगातार आपके साथ संपर्क में रह सके। अब हम आ जाते हैं प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी यानी कि पहचान के प्रमाण पर। पहचान के प्रमाण में क्या ध्यान देने वाली बात है कि इसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स दिए गए हैं, इनमें से ही आपके पास एक डॉक्यूमेंट होना चाहिए, जैसे passport, voter I D card, driving licence, Aadhaar card, कोई दूसरा कार्ड हो सकता है जिसमें आपकी पहचान यानी कि आपकी फोटो और आपका नाम और पिताजी का नाम और अन्य जानकारी हो। आप नरेगा का जॉब कार्ड दे सकते हैं या नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर या राष्ट्रीय जनसंख्या पंजीकरण का जो रजिस्टर होता है उसके द्वारा जो पत्र दिया जाता है वो भी आप दे सकते हैं। तो जैसे मैंने आधार कार्ड पर टिक किया है, तो मैंने आधार पर टिक करने के बाद में फिर हमें लिखना होता है कि जो भी डॉक्यूमेंट या जो भी हम पहचान पत्र दे रहे हैं उसका नंबर हमें यहाँ भरना होता है। तो नंबर मैंने यहाँ भर दिया है, जैसे कि आधार संख्या आप सभी जानते हैं बारह अंकों की होती है, मैंने यहाँ भर दी है। मान लीजिए आप ड्राइविंग लाइसेंस दे रहे हैं तो ड्राइविंग लाइसेंस का नंबर आपने यहाँ भरना है। अब इसके साथ ही हमें यह भी बताना है कि जो भी पहचान पत्र हम दे रहे हैं वो जारी कब हुआ था। ज्यादातर हमारे आधार कार्ड के ऊपर, ड्राइविंग लाइसेंस के ऊपर, पासपोर्ट के ऊपर जारी करने की तिथि लिखी हुई होती है, तो वो तिथि आपने यहाँ भरनी है। अब साथ ही कुछ ऐसे भी पहचान पत्र होते हैं जिनकी एक्सपायरी या समाप्ति की तारीख भी होती है, जैसे पासपोर्ट के ऊपर समाप्ति की तारीख होती है, ड्राइविंग लाइसेंस के ऊपर भी होती है, वोटर आईडी कार्ड या आधार कार्ड के ऊपर समाप्ति की तारीख नहीं होती है। तो अगर आप वोटर आईडी कार्ड या आधार कार्ड दे रहे हैं या कोई ऐसा पहचान पत्र दे रहे हैं जिसमें जिसकी समाप्ति नहीं होती, तो आप इसको खाली छोड़ सकते हैं या डैश कर सकते हैं यहाँ पे। लेकिन अगर आप पासपोर्ट या ड्राइविंग लाइसेंस दे रहे हैं तो आपने यहाँ समाप्ति की तारीख भी भरनी होगी। तो ये तो हो गया पहचान पत्र के बारे में। इसके बाद आ जाता है पते का प्रमाण या प्रूफ ऑफ एड्रेस। इसमें भी फिर से वही डॉक्यूमेंट्स आप दे सकते हैं जो आपने ऊपर दिए हैं, या आप कोई अन्य डॉक्यूमेंट दे सकते हैं जिसपे आपका पता लिखा हुआ हो। तो अब जैसे मैंने यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस का चुनाव किया है, ड्राइविंग लाइसेंस पे टिक किया है। इसमें भी उसी तरह से यहाँ पे पहले मुझे ड्राइविंग लाइसेंस का नंबर देना होगा, जैसे मैंने यहाँ भरा है D E H dash zero one two nine eight seven oblique zero nine.
अब इसकी भी जारी होने की तिथि मैंने यहाँ भर दी है सात अक्टूबर दो हज़ार आठ, और साथ ही भरी है एक्सपायरी डेट, समाप्ति की तारीख। जैसे कि मैंने बताया ड्राइविंग लाइसेंस के ऊपर समाप्ति की तारीख होती है तो वो आपने यहाँ पे भरनी है। ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर आप जो भी एड्रेस का प्रूफ या आइडेंटिटी का प्रूफ दे रहे हैं वो एक्सपायर्ड नहीं होना चाहिए, वो लाइव होना चाहिए। अगर वो एक्सपायर्ड है तो बैंक में आपका वो प्रूफ रिजेक्ट हो सकता है, इसलिए जो भी डॉक्यूमेंट आप वहां पर बैंक में दें वो आपका लाइव होना चाहिए, वैलिड होना चाहिए। अब हमें यहाँ पे पते का विवरण बताना है कि जो पता हम यहाँ पर भर रहे हैं वो हमारा कौन सा पता है। जैसे मैंने यहाँ पर करंट या वर्तमान का चुनाव किया है, आपका अगर वो पता परमानेंट या स्थायी पता है तो आप उस पर टिक कर सकते हैं। इसके बाद हमें बताना है कि ये जो पता है वो कहाँ का है, यानी कि ये रेजिडेंशियल या बिजनेस का पता है, मतलब दोनों कॉमन पते हो सकते हैं, या केवल रेजिडेंस का पता है, बिजनेस का पता है, रजिस्टर्ड ऑफिस का एड्रेस है, या कोई अन्य है। जैसे मैं यहाँ पर रेजिडेंशियल पर टिक किया है, आवासीय पर टिक किया हुआ है। उसके बाद मैंने अपना ये पता भर दिया है यहाँ पर, जैसे हाउस नंबर छप्पन, गली नंबर तीन, सुभाष नगर, देहरादून, डिस्ट्रिक्ट में भी भरा है देहरादून, स्टेट भर दिया उत्तराखंड, और पिन नंबर डाल दिया दो सौ अड़तालीस जीरो जीरो एक। तो इस तरह से आप अपना पता बहुत ही साफ शब्दों में कोशिश कीजिए ब्लॉक लेटर्स में भरिए, कैपिटल लेटर्स में भरिए, जिससे बैंक को आपका अकाउंट खोलते समय कोई परेशानी ना आए और आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो। इसके बाद आ जाता है ये वाला ब्लॉक जिसमें हमें करने हैं हस्ताक्षर। तो जैसा मैंने शुरू में ही बताया था कि हस्ताक्षर जो या सिग्नेचर्स जो करने हैं वो हमें ब्लैक इंक में ही करने हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर ब्लैक इंक में भर के दिखाया हुआ है। अशोक वर्मा जी ने अपना दस्तखत यहाँ पे किया हुआ है। तो इसी तरह से आपने भी काले इंक में ही अपने हस्ताक्षर करने हैं। अब हमें बताना है अपना दूसरा एड्रेस या कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस, जो कि आपका लोकल एड्रेस होता है। तो मैंने यहाँ पे कॉरेस्पॉन्डेंस पर टिक किया हुआ है। इसमें भी हमें ये बताना होता है कि ये पता हमारा किस तरह का पता है, हमारा बिजनेस का एड्रेस है, रेजिडेंस का एड्रेस है, कॉमन एड्रेस है, हमारे ऑफिस का एड्रेस है, या कोई अन्य पता है ये। तो यहाँ पर मैंने बिजनेस का एड्रेस भरा है। जरूरी नहीं है आपका आपका दूसरा पता हो, अगर आपका पता ऊपर वाला ही है तो फिर आप यहाँ पर सेम एज करंट या परमानेंट एड्रेस पर टिक करके इसको आप खाली छोड़ सकते हैं। अगर ये पता अलग है, आप चाहते हैं कि जो पत्राचार बैंक की तरफ से आए, जो लेटर आए या कोई भी स्टेटमेंट आपके पास आए वो किसी दूसरे पते पर आए, तो आपने यहाँ पर यह वाला पता भर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ भरा है शॉप नंबर छह, पटेल मार्केट, राजपुर रोड, देहरादून, उसके साथ में उसका राज्य और पिन कोड भी भरा हुआ है। अब हो सकता है कि जो वर्तमान पता आप फॉर्म में भर रहे हैं वो आपके पास उसका प्रूफ ना हो, यानी कि ओवीडी ना हो। ओवीडी का क्या मतलब है, यानी कि जो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर दिए हुए हैं, passport, voter I D card, driving licence, Aadhaar card, कोई अन्य दस्तावेज या नरेगा का कार्ड या नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर का जो डिटेल है, उसमें से किसी पर भी आपका वर्तमान पता नहीं है, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, आप इनमें से कोई डॉक्यूमेंट दे सकते हैं, जैसे उपयोगिता बिल यानी यूटिलिटी बिल, जिसमें आता है आपका बिजली का बिल, पानी का बिल, टेलीफोन का बिल हो सकता है। आप पी पी ओ या एफ पी पी ओ की कॉपी दे सकते हैं, आप प्रॉपर्टी या म्युनिसिपल टैक्स की रिसीट दे सकते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ यूटिलिटी बिल पर टिक किया हुआ है।
अब इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपके पास आपके ओ वी डी में आपका करंट पता नहीं है, करंट एड्रेस नहीं है, तो आपको तीन महीने के अंदर अंदर bank में वो पता, वो ओ वी डी जमा करना होता है जिस पर आपका करंट एड्रेस हो। और यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो bank तीन महीने के बाद आपके खाते को रोक सकता है, आपके खाते में ऑपरेशंस रोक सकता है, जैसा कि यहाँ डिक्लेरेशन है, इस बारे में लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पर एक सेल्फ डिक्लेरेशन है, घोषणा पत्र है, जिसमें आप ये डिक्लेयर करते हैं कि जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं खाते खोलने की, जो भी शर्तें हैं, नियम हैं, वो आप पढ़ चुके हैं या आपको बताई जा चुकी हैं और आप उन शर्तों को समझ चुके हैं। साथ ही आप ये भी डिक्लेयर करते हैं कि आप अपने अपना आधार कार्ड वॉलंटरली यानी कि अपनी इच्छा से जमा किया है के वाई सी नियमों के अनुपालन के लिए, और अगर ऐसा नहीं है तो आप नहीं पर टिक कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर टिक किया हुआ है। इसके साथ ही आप bank को ऑथराइज करते हैं या इस बात की सहमति देते हैं कि bank आपके यू I D A I को वेरीफाई कर सकता है, आधार कार्ड को वेरीफाई कर सकता है और बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन bank आपका कर सकता है। तो उसमें भी मैंने यस पे टिक किया हुआ है, यहाँ पर टिक किया हुआ है। इसके बाद आ जाती है बात फोटो की। आपने यहाँ पर अपनी नवीनतम फोटो, जैसा कि यहाँ लिखा हुआ है, अपनी नवीनतम पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चिपकानी है। ध्यान ये रखना है, इस फोटो को चिपकाना है, आपने स्टेपल नहीं करना है, पिन नहीं करना है, और वो केवल नई फोटो ही होनी चाहिए। इसके बाद फिर से यहाँ पे एक सिग्नेचर के लिए ब्लॉक बना हुआ है, तो यहाँ पे फिर से मैंने ब्लैक पेन से या ब्लैक इंक में साइन किया है, जैसा कि आपको पहले ही बताया। इसके बाद आपने भरना है कि आप ये फॉर्म कहाँ पर भर रहे हैं, तो मैंने यहाँ पे स्थान भर दिया है देहरादून, और जिस डेट में आप ये फॉर्म भर रहे हैं वो तारीख आपने यहाँ भर देनी है अट्ठारह जुलाई दो हज़ार बीस, या जब भी आप ये फॉर्म भर रहे हैं। इसके नीचे ये जो आठ नंबर वाला पूरा का पूरा पॉइंट है, ये हमें खुद नहीं भरना, ये bank अधिकारियों के लिए है। bank में जो भी आपका खाता ओपन कर रहा होगा, जो भी C I F बना रहा होगा, वो इसको भरेगा, इसके नीचे आपने कुछ नहीं भरना। तो इस तरह से आपका ये फॉर्म C I F का कंप्लीट हो जाता है। खाता खोलने की प्रक्रिया में ये पहला फॉर्म है जो हमें भरना होता है। जल्दी हम दूसरे वीडियो के साथ आएंगे जिसमें हम देखेंगे कि सेविंग अकाउंट अगर आप खोलने जा रहे हैं, यानी कि जो सेकंड पार्ट होता है वो कैसे भरा जाता है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वापस आते रहिए और ऐसे ही हमारी वीडियो देखते रहिए। Bye bye, take care.